नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपना online institute target with Alok में। मैं रवि तिवारी। UPSI से संबंधित गतिविधियाँ पिछले दो सप्ताह से लगातार संस्थान में संचालित हो रही हैं, जिसके कमेंट बॉक्स में आपकी तरफ से कई ऐसे प्रश्न मिले जिनके उत्तर देने आपके लिए जरूरी है। लाखों छात्र छात्राएँ इस संस्थान से जुड़े हुए हैं जो UPSI की तैयारी में विगत तीन वर्षों से लगे हुए हैं। वो प्रश्न आपकी आयु गणना को लेकर थे, वो प्रश्न आपके ये थे कि फाइनल ईयर वाले अपीयर हो सकते हैं कि नहीं हो सकते हैं, वो प्रश्न आपके ऐसे भी थे कि सर हम कितने अंकों को अर्जित करें, कि हम कितने अंकों के हिसाब से तैयारी करें, नॉर्मलाइजेशन की व्यवस्था क्या होगी, आयु की गणना आपकी कैसे होगी, सेगमेंट वाइज कितने अंक लाना जरूरी है, हमारी विषयवार सही रणनीति क्या हो। तो एक ऐसा वीडियो बनाया गया है जिसमें सरल भाषा में आपके सभी प्रश्नों के उत्तर देने की कोशिश की गई है, जिससे आपको आपकी परीक्षा की एक सही दिशा मिल सके, आपकी इस तैयारी की एक सही दिशा मिल सके और आप पढ़ सके। भले आपने हमारे संस्थान में प्रवेश लिया हो नहीं लिया हो, इस वीडियो को आप लास्ट तक देखिएगा। अगर आप घर बैठकर भी तैयारी कर रहे हैं तो भी ये वीडियो आपके लिए बहुत जरूरी है और आज ये वीडियो आपकी वो दिशा तय कर देगा कि कैसे आज से आपको परीक्षा तक अपनी तैयारी करनी है, विषय बार क्या-क्या पढ़ना है, कहां से कितने प्रश्न आते हैं। तो आपके प्रश्नों के अकॉर्डिंग आज की हमारी बातचीत के जो प्रमुख बिंदु हैं वो मैंने सामने लिख रखे हैं। विषय बार तैयारी की रणनीति आपकी क्या होनी चाहिए, कहां से कितने प्रश्न आएंगे, कैसे आपको तैयार करना है, आयु गणना आपकी कब से होगी, क्या 2019 में जो ओवर एज होने वाले व्यक्ति है वो फॉर्म भर सकते हैं कि नहीं भर सकते हैं, फाइनल ईयर वाले फॉर्म भर सकते हैं कि नहीं भर सकते हैं, नॉर्मलाइजेशन की व्यवस्था आपकी क्या होनी चाहिए, योग्यता अनिवार्य अंक व्यवस्था में परिवर्तन किया गया है, जो सेगमेंट वाइज आपके अंक थे उनकी व्यवस्था में इस बार परिवर्तन है, उस पर भी हम लोग पूरी बात कर लेंगे, और संस्थान की भूमिका और चयन के लिए कितने अंक आपके लिए जरूरी है। आपके लिए महत्वपूर्ण और उपयोगी इस चर्चा का प्रारंभ करने से पहले मैं केवल आपके 25 सेकंड लूंगा। Opportunity knocks everyone doors at once. आप 2017, 18, 19 और अब 20 बहुत लंबे समय से अपने सपने को पूरा करने का इंतजार कर रहे हैं। UPSI की वैकेंसी की बाट जोड़ रहे थे, अब ये वैकेंसी आने वाली है। किसी भी कीमत पर आपके हाथ से यह फिसल ना जाए, आपकी तैयारी में कोई कसर ना रह जाए। आप लोग जहां पर हैं वहीं पर आप बेहतर तरीके से पढ़ाई कर सकें, क्योंकि लगभग लगभग आप सभी लोग जान रहे हैं कि अब वैकेंसी आने को है। इस वैकेंसी के महत्व को ध्यान में रखते हुए target with Alok online institute में ऑनलाइन UPSI रैंकर्स बैच 2020 आयोजित किया जा रहा है, प्रारंभ किया जा रहा है, जिसमें प्रवेश प्रक्रिया आपकी प्रारंभ है। हम सभी लोग प्रवेश प्रक्रिया आपकी प्रारंभ है जो अगले चार दिन तक चलेगी। ध्यान दीजिएगा, प्रवेश प्रक्रिया प्रारंभ है जो अगले चार दिन तक चलेगी।
आपको बता दूं, इस बैच के लिए पूरी टीम बहुत मेहनत कर रही है। नोट्स के हिसाब से, प्रैक्टिस सेट के हिसाब से, वीडियो क्लासेस के हिसाब से आपको हम सर्वश्रेष्ठ देने का प्रयास कर रहे हैं उत्तर भारत की सर्वश्रेष्ठ टीम के साथ। एक एक टीचर अनुभवी है, शानदार है। इस बैच में आपके लिए क्या-क्या है मैं एक मिनट में आपको बताता हूं। नब्बे दिवसीय लक्षित कोर्स है, नब्बे दिन का आपका एक कोर्स है। डेली पांच से ज्यादा आपको क्लासेस दी जाएंगी हम लोगों के द्वारा। उपयोगिता के अनुसार बताया जाएगा कि कैसे आपको पढ़ना है। क्योंकि मैं पहले ही कह चुका हूं कि ये बहुत बड़ा एग्जाम है, पुलिस प्रोन्नति भर्ती बोर्ड का सबसे बड़ा एग्जाम है और इसके पेपर का लेवल ऐसा होता है कि आप बहुत फटाफट इसकी तैयारी नहीं कर सकते। इसके लिए कम से कम नब्बे दिन आपको चाहिए। तो अब जब फॉर्म आने को है तो लगभग लगभग नब्बे दिन आपको इसकी तैयारी के लिए चाहिए ही चाहिए है। तो डेली पांच से ज्यादा क्लासेज भी हो सकती है, कम से कम पांच क्लासेस तो होगी, है ना। जो आपके हिसाब से UPSI के हिसाब से जरूरी है वो पीडीएफ नोट्स आपको दिए जाएंगे और साथ-साथ अध्यापकों द्वारा स्वलिखित हैंड रिटन नोट्स दिए जाएंगे, जहां से प्रश्न आने की जो है बारंबारता सबसे अधिक होती है, संभावना सबसे अधिक होती है। यहां तक कि मैथ और रीजनिंग के भी हैंड रिटन नोट्स आपको दिए जाते हैं। डाउट लाइव क्लासेज हैं, कोई भी आपका डाउट हो तो लाइव क्लासेस के माध्यम से डाउट क्लियरेंस होगा। प्रैक्टिस क्लासेज हैं, प्रैक्टिस क्लास आपके होंगे, वीकली टेस्ट होंगे और फिर उत्तर प्रदेश, समस्त उत्तर प्रदेश को लेकर एक टेस्ट सीरीज सबसे बाद में आयोजित की जाएगी। ये बहुत मिनिमम शुल्क में ये प्रोग्राम आपके लिए शुरू किया गया है। मिनिमम जो आपकी शुल्क है और मैक्सिमम एफर्ट, स्मार्ट वर्क करना है, मैक्सिमम एफर्ट करना है मिनिमम शुल्क में। तो इसकी प्रवेश प्रक्रिया आपकी प्रारंभ है। अगले चार दिनों तक आप प्रवेश सुनिश्चित करा सकते हैं और सात अगस्त से हम लोग इसकी क्लास शुरू करेंगे तो अगले नब्बे दिन हम लोग पीछे मुड़कर नहीं देखेंगे। कैसे आप संस्थान के इस बैच में प्रवेश ले सकते हैं, ये आपका Whatsapp नंबर है। इस Whatsapp नंबर पर आपको ध्यान रखिएगा, Whatsapp नंबर है, इस Whatsapp नंबर पर आपको ENTRY RSI लिखकर भेजना है, ENTRY RSI लिखकर भेजना है। और जैसे ही आप ENTRY RSI लिखकर भेजेंगे आप हमारे ऑनलाइन बैच से जुड़ जाएंगे, हमारी टीम आपसे संपर्क करेगी, तुरंत आपको पूरी प्रक्रिया बताई जाएगी। मैं फिर कह रहा हूं, शुल्क मिनिमम रखी गई है और एफर्ट आपके मैक्सिमम है, बहुत अच्छे हैं। तो एक बार सभी प्रक्रिया को जानने के लिए आप यहां पर देखिए, सभी संस्थान बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, सभी लोग जब इस प्लेटफॉर्म पर खड़े होते हैं तो बहुत एफर्ट करते हैं, लेकिन हम आपके साथ बहुत मेहनत करते हैं, हम कक्षाओं में आपके साथ बहुत मेहनत करते हैं। जो इससे पहले हमने पिछले वर्ष लगभग पैंतीस हजार लोगों को पढ़ाया है, पैंतीस हजार छात्र छात्राएं पढ़ी हैं अलग अलग बैचेज में। हमने पिछले वर्ष रैंकर्स भी दिए हैं, यूपी के टॉपर्स भी आपको दिए हैं। तो ये जो संस्थान है इसमें जो अनुशासन है, जो डिसिप्लिन है, वो आपकी इस तैयारी के लिए 90 दिन के लिए जरूरी है, जो target with Alok online institute आपको देने जा रहा है। अगर कोई दिक्कत हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में जो नंबर चल रहे हैं, इन नंबर्स पर आप प्रातः 9 बजे से लेकर शाम को 7 बजे तक कॉल करके अगले 4 दिन में अपने प्रवेश को सुनिश्चित करा सकते हैं। तो प्रवेश के ये 4 दिन है और कक्षाएं शुरू कब से हो रही हैं? 7 अगस्त से, क्योंकि हमें भी अपनी तैयारी का एक समय चाहिए होता है। तो आप सभी लोग आइए, मैं आपके प्रवेश को यहां पर आमंत्रित करता हूं इस रैंकर्स बैच के लिए, इस सफलता के लिए और इस प्रक्रिया को टॉप करने के लिए, क्योंकि इस बार हमने ठाना है कि पहले 50 में से बहुत सारे लोग संस्थान से होने चाहिए। तो हम बिल्कुल प्रतिबद्ध हैं और तैयार हैं, बस अब आपके आने की जरूरत है। तो आइए अब इस महत्वपूर्ण चर्चा की शुरुआत करते हैं। UPSI परीक्षा 2020, अगर हम कुल प्रश्नों की संख्या देखें तो 160 है, क्लियर। और कुल अंक आपके जो हैं वो कितने हैं बताइए? 400 है। प्रत्येक प्रश्न 2.5 अंक का है। सेगमेंट वाइज अगर हम लोग देखें तो सामान्य ज्ञान, संविधान एवं मूल विधि आपके 40 प्रश्न हैं 100 अंक के। सामान्य मानसिक अभिरुचि जिसको आप रीजनिंग कहते हैं 40 प्रश्न हैं 100 अंक के। सामान्य गणित के भी 40 प्रश्न हैं 100 अंक के और सामान्य हिंदी के भी 40 प्रश्न हैं आपके 100 अंक के। इसमें भी कुछ तकनीकी है, कुछ टेक्निकलिटी है जिसको आपको यहां पे समझना बहुत जरूरी है। आपके चयन के हिसाब से यदि हम लोग देखें तो रीजनिंग के कितने प्रश्न हैं? 40 प्रश्न। ध्यान दीजिएगा, यहां पर जब आप पाठ्यक्रम अपना देख रहे हैं, सिलेबस देख रहे हैं, तो वहां पर लिखा क्या हुआ है? सामान्य मानसिक अभिरुचि तीन भागों में बांटा गया है। बहुत सारे लोग अभी यही नहीं जानते कि जनरल मेंटल एबिलिटी क्या है और रीजनिंग क्या है। ये मैं आपको एक बार बता भी चुका हूं और फिर मैं कक्षाओं के माध्यम से आपको लगातार बताता रहता हूं कि रीजनिंग के पाठ्यक्रम को समझना कैसे है, क्योंकि यहां पर नॉर्मल रीजनिंग नहीं आएगी। पिछला पेपर जब हम लोग उठा के देखें तो इनइक्वलिटी भी पूछा गया है और मशीन इनपुट भी पूछा गया है, मतलब BANK पीओ के लेवल को आपका लगभग लगभग फॉलो करता है UPSI. तो आप लोग बहुत आसान तरीके से इन चीजों को ना देखें, बल्कि आपको एक गंभीर तैयारी अभी से करने की जरूरत है। तो सामान्य मानसिक अभिरुचि, बुद्धि लब्धि परीक्षण और तार्किक क्षमता, इन तीनों भागों को अलग-अलग कैसे तैयार करना है और कैसे 40 में हम 38 तक अंक अर्जित कर सकते हैं बहुत आसानी से, इस प्रक्रिया पर भी हमें विचार करना है। तीन अलग-अलग भागों में आपको रीजनिंग तैयार करनी है। अगर हम मैथ की बात करें, और यही एक ऐसा सेगमेंट है जहां पर 40 में से आप 38 तक बहुत आराम से पहुंच सकते हैं। और इससे पहले जो पढ़ने वाले लोग हैं, जिन्होंने इससे पहले SI दिया है, उन्होंने 38 प्रश्न किए भी हैं, क्योंकि यही आपके लिए डिसाइडिंग फैक्टर है, ध्यान रखिएगा। मैथ के आपके 40 प्रश्न हैं। मैथ के पाठ्यक्रम को दो भागों में बांटा गया है। अगर हम लोग देखें, संख्यात्मक योग्यता परीक्षा और सामान्य मानसिक योग्यता, general mental ability. General mental ability से यहां पर आशा है कि जो मैथमेटिकल रीजनिंग का एक पक्ष होता है वो यहां से जुड़ जाता है। तो हम ये मान लें कि पांच प्रश्न आपके यहां से भी रीजनिंग का सेगमेंट कवर कर लेता है, जो आपका मैथमेटिकल रीजनिंग का हिस्सा है। तो लगभग लगभग यहां से आपको 40 से तैतालीस प्रश्न तक मैं आपको यहाँ से बहुत आसानी से तैयार करा दूँगा कैसे आपको करने हैं, या आप घर बैठ के अगर तैयारी कर रहे हैं तो लगभग लगभग इस पोर्शन को अगर मिला के 40 ए है 40 ए है, अगर इस पोर्शन को मिला के हम 70 प्लस रहते हैं तो ये हमारे स्कोर के लिए बहुत अच्छा है। तीसरा सबसे महत्वपूर्ण पक्ष आप लोग जानते हैं हिंदी है। हिंदी को हम देखें तो हिंदी तैयार करने के लिए जो अध्यापक आपको हिंदी पढ़ाए उसका एक अनुभव होना चाहिए, उसकी एक भाषा होना चाहिए, तभी आप ये तय कर सकते हैं कि बेहतर विकल्प आपके लिए क्या है। जो लोग स्वयं से हिंदी पढ़ रहे हैं, तैयारी आप रखिए, पिछले वर्ष के पेपर्स को आप लीजिए और देखिए किस सेगमेंट से कितने क्वेश्चन पूछे गए हैं। एक चीज मैं यहां पे स्पष्ट कर दूँ, जिस व्यक्ति के ये तीनों सेगमेंट बहुत अच्छे तैयार होंगे, रीजनिंग, मैथ्स और सामान्य हिंदी, यह उसके चयन में अंतिम भूमिका निभाएँगे और यह तीनों सेगमेंट ही आपके लिए निर्णायक होंगे। यहां से आप गलती मत करिए, क्योंकि ये तीनों सेगमेंट इतने कैलकुलेटिव हैं कि आपको बहुत अच्छे नंबर दे सकते हैं। नंबर की व्यवस्था में परिवर्तन हुआ है, अभी मैं आगे चर्चा करने वाला हूं, लेकिन चुनौती आपके लिए उतनी ही है। तो जो लोग भी तैयारी करने चल रहे हैं, स्वयं से अगर आप तैयारी कर रहे हैं अच्छी बात है, जुड़कर तैयारी कर रहे हैं, किसी भी संस्थान से आप तैयारी कर रहे हैं, इतना आप जरूर ध्यान रखिएगा, ये तीन सेगमेंट आपको UPSI के लिए खूब अच्छे से तैयार करने हैं और आज से ही कमर कसिए इन तीन सेगमेंट्स के लिए। आगे अगर हम लोग बात करें तो देखिए, जो चौथा सेगमेंट आपका है यहाँ पर, जिसको आप कहते हैं सामान्य ज्ञान, संविधान एवं मूल विधि। थोड़ा सा आप इसकी टेक्निकलिटी समझिए। यहाँ पर जीएस पर आपको बहुत ज्यादा फोकस नहीं करना है, क्योंकि आपके चयन में जीएस की भूमिका बहुत कम है। कैसे कम है? जितना जीएस आपसे पूछा जाता है, अगर आप कंप्यूटर हैं तो लगभग लगभग उसका 50% जीएस आपको ऑलरेडी आता है और आपने और परीक्षाओं के लिए इस जीएस को पढ़ा हुआ है, तो इसके लिए बहुत परेशान होने की बात नहीं है। इन 40 प्रश्नों की भूमिका को भी आप जीएस के हिसाब से देखिए। इसको मैंने बांटा है प्रश्नों के हिसाब से 10, 15, 15। कैसे? संविधान एवं मूल विधि की भूमिका बहुत ज्यादा है, आप सभी लोग जानते हैं। तो संविधान एवं मूल विधि, संविधान का मतलब कि एक आपका जीएस का बड़ा पार्ट हो गया और साथ में मूल विधि हो गया, तो 15 प्रश्न ये आपका कवर करते हुए आया है और 15 प्रश्न ये आपका कवर करेगा। तो जीएस में भी जो सबसे ज्यादा फोकस आपको इस परीक्षा के लिए करना है वो संविधान और मूल विधि पर करना है। जीएस में ध्यान रखिएगा, 15 क्वेश्चन तो आपके यहीं से कवर होंगे। अब बचा यहाँ पे 15 प्रश्न, तो 15 प्रश्न आपके चार सेगमेंट से होंगे, इतिहास, भूगोल, सामान्य विज्ञान और अर्थव्यवस्था। इसका मतलब है इस परीक्षा के लिए आपको ज्यादा समय इन सेगमेंट्स की तैयारी पर नहीं देना है।
बल्कि ज्यादा समय इन सेगमेंट्स की तैयारी पर देना है जो आपके चयन हेतु अनिवार्य है और निर्णायक भूमिका में। कहीं ऐसा ना हो कि आप मोटे-मोटे नोट्स लेके इतिहास, भूगोल, विज्ञान पढ़ते रहे, क्योंकि इनकी भूमिका आपके चयन के इस एग्जाम में बहुत सीमित है। ध्यान रखिएगा, ये गलती मत करिएगा। आज से ही अगर आप अपनी तैयारी शुरू कर रहे हैं तो आपकी तैयारी की दिशा बहुत बेहतर होनी चाहिए, यहां पर एकाग्रता ज्यादा हो। और सबसे पहले जीएस में अगर आपको तैयार करना है तो संविधान और मूल विधि तैयार करिए। अब ध्यान रखिएगा, इन 15 प्रश्नों में भी 5 प्रश्न आपके यूपी स्पेशल से निकल जाएंगे। यूपी स्पेशल, आप पिछला पेपर उठा के देख लीजिए, भ्रमित मत होइए। इसका मतलब है इन सेगमेंट से जो प्रश्नों की संख्या बची है वो बची है 10। क्लियर? क्योंकि 10 प्रश्न जो ये हैं वे इसी सेगमेंट से आपके करंट अफेयर्स में भी निकलेंगे जो मैं आपको पढ़ाऊंगा। क्लियर? तो ये करंट अफेयर्स के 10 प्रश्न मैं आपको तैयार हमेशा कराता हूं परीक्षा के लिए। तो इस सेगमेंट में भी 10 नंबर की भूमिका जो है वो मेरी है और मैं आपको इस सेगमेंट के 10 प्रश्न बहुत अच्छे से करंट के तैयार करा लूंगा। 5 प्रश्न यूपी के 15 ये हो गए और 42 प्रश्न आपके वहां से हो गए, कहां से? रीजनिंग से। तो 42 से अगर 15 जोड़ दें तो 55 से 60 प्रश्न की जिम्मेदारी मैं स्वयं अपने कंधों पर लेकर चल रहा हूं, जो मैं आपको तैयार कराऊंगा और आपको हमेशा तैयार कराता हूं। क्लियर? तो ये ध्यान रखिएगा कि इस सेगमेंट में बहुत सारे लोग ऐसे हैं थोड़ा सा भ्रमित हैं और गलत तरीके से जा रहे हैं। तो ये जो जीएस और जीके का आपका पोर्शन है, जीएस और जीके, इसमें से पॉलिटी को निकाल दीजिए और मूल विधि को निकाल दीजिए। यहां पर मूल विधि के लिए हम संजय सर को भी बुलाएंगे जो उत्तर प्रदेश सरकार के सरकारी वकील हैं, और वो मूल विधि के व्यवहारिक पक्ष पर आपसे चर्चा करेंगे। साथ ही साथ यहां पर आप देख रहे हैं कि वी के शुक्ला सर तो आपके साथ मेहनत कर ही रहे हैं, व्यवहारिक तथ्यों की चर्चा मैं संजय सर से आपसे कराऊंगा, जो इस समय उत्तर प्रदेश सरकार के सरकारी वकील हैं और बहुत ही अनुभवी जो है व्यक्ति है। उनकी भी मैं गेस्ट लेक्चर कुछ आप लोगों के लिए 5-7 कराऊंगा, जिससे आपको फायदा हो। संस्थान ने इसकी व्यवस्था की है और सर से बात की है। क्लियर? ध्यान दीजिएगा। तो ये यहां पर देखें तो करंट अफेयर्स के 10 प्रश्न हो गए आपके, क्लियर है, और संविधान और मूल विधि के 15 प्रश्न हो गए। ये जीएस के 15 में अगर 5 हम यूपी स्पेशल के लिए निकाल दें तो अब इस सेगमेंट को बहुत ज्यादा फोकस अभी मत करिए, बल्कि रनिंग में लीजिए, क्योंकि जो यहां पर 15 से जो 10 बचेंगे, जो आएंगे, उनमें से बहुत सारे तो आपको वैसे भी आते हैं। तो इतिहास भूगोल की मोटी-मोटी किताबें लेके पढ़ाई लिखाई अभी नहीं करनी है, बल्कि गंभीरता से उन पक्षों को देखना है जो पक्ष आपके लिए जरूरी है, आपकी प्लानिंग के हिसाब से जरूरी है। यहां पर गणित के लिए संदीप सर जैसे अनुभवी व्यक्ति, इतने अनुशासित व्यक्ति, इतने अच्छे कॉन्सेप्ट मैंने अपने जीवन में गणित से इनसे बेहतर टीचर नहीं देखा। क्लियर? हिंदी के लिए अमरेश भट्ट, पंडित अमरेश भट्ट, उनकी भाषा देखिए, उनकी गंभीरता देखिए, उनके, अ, उ, उनके गाइडेंस में तैयारी करते हुए बहुत सारे लोग पीसीएस हुए हैं, लोअर पीसीएस हुए हैं, आरओ एआरओ हुए हैं। वो अपने आप में ये दोनों ही व्यक्ति एक इंस्टीट्यूट की तरह है। संदीप सर से भी आप पढ़ेंगे तो महसूस करेंगे कि गणित का उनको जो ज्ञान है वो सामान्य व्यक्ति को नहीं हो सकता, बहुत बहुत अनुभव से हो सकता है। और सामान्य हिंदी का जो अमरीश भट्ट को ज्ञान है वो भी अपने आप में एक अनोखा है, उनकी क्षमता भी बहुत अनोखी है। आगे अगर हम बात करें तो यहाँ पर इतिहास के लिए गौरव पांडे सर हैं, भूगोल के लिए गौरव नरैयन सर। अपने आप में गौरव नरैयन सर से आप बरसों से पढ़ रहे हैं, उनके बारे में कहना कोई छोटी बात होगी, वो बहुत जबरदस्त टीचर है और उन्हें ये तकनीक मालूम है कि कैसे प्रश्नों को कहां से पढ़ाना है जिससे आप बेहतर कर सकें। गौरव पांडे सर, अभी एक पेपर हुआ था, लगभग लगभग उसमें 35 प्रश्न हिस्ट्री के आए थे, 27 से 28 प्रश्न उन्होंने जो 10 दिन बताया था उससे आ गए थे। तो काफी अनुभवी टीचर है, अनुभव के अनुसार स्पोर्टी स्पिरिट है, कैसे आपको पढ़ाना है, डील करना है, बहुत एंजॉय करके आपको क्लासेज में पढ़ाते हैं। सामान्य विज्ञान के लिए राजकुमार सर की जो मेहनत है वो आपने वहां पर देखी ही होगी, कल परसों नरसों के उनके लेक्चर देखिए, सामान्य विज्ञान में उनका कोई सानी है नहीं, बहुत जबरदस्त और डिसिप्लिन तरीके से वो मैटर को आपको डिलीवर करते हैं और मैटर को वहीं से हिट करते हैं जहां से आपके प्रश्न आते हैं। अर्थव्यवस्था में अंकेश सर है, अंकेश सर अर्थव्यवस्था को बहुत बेहतर तरीके से आपको बताते हैं, पढ़ाते हैं और बहुत ज्यादा नहीं पढ़ाते बल्कि उतना ही भाग पढ़ाते हैं जहां से आपके प्रश्न आते हैं। इसके बाद अगर आगे बढ़े तो यहाँ पे आप लोग ये देख लीजिए कि नॉर्मलाइजेशन रहेगा, नेगेटिव मार्किंग नहीं है। देखिए नॉर्मलाइजेशन हमेशा होता है, इसमें भी रहेगा, बहुत विवादित विषय, इससे पहले भी नॉर्मलाइजेशन रहा है, लेकिन अलग-अलग पालियों में आपकी परीक्षा होती है, कहीं का पेपर कठिन होता है, कहीं का पेपर सरल होता है, इसलिए नॉर्मलाइजेशन की व्यवस्था है। अब आप देखिए नेगेटिव मार्किंग नहीं है, ये एक अच्छी बात है, तो इस पर ध्यान रखिएगा कि इस पेपर में नेगेटिव मार्किंग नहीं है। देखिए अगर हम सेगमेंट वाइज पास होने की बात करें, अगर सेगमेंट वाइज क्वालिफाई करने की बात करें, तो आपको अगर हम प्रश्नों के हिसाब से बात करें तो 40 में से 14 प्रश्न आपको हर सेगमेंट में करने अनिवार्य है क्वालिफाई करने के लिए। क्लियर है? तो 14 प्रश्न आपको करने ही पड़ेंगे 40 में से सेगमेंट क्वालिफाई करने के लिए। मान लीजिए किसी में आपने 40 में से 39 कर दिए और किसी में आपके 40 में से 13 है, तो फिर आप सेगमेंट क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे। मतलब अगर हम अंकों के हिसाब से देखें तो लगभग लगभग 35% अंक आपको प्राप्त करने हैं, और प्रश्नों के हिसाब से अगर हम देखें तो 100 में से 14 प्रश्न आपको 40 में से 14 प्रश्न ये अंक लिखे हुए हैं ना, तो 40 में से 14 प्रश्न यहां पर आपको हल करने हैं। लेकिन अगर हम ओवरऑल मिनिमम मार्क्स को देखें जो रिक्वायर्ड आपके लिए है, इस व्यवस्था को समझिए, 14 प्रश्न 35 अंक मिनिमम है। अब सबके सारे सेगमेंट एक जैसे तैयार नहीं होते, कोई मान लीजिए गणित में बहुत अच्छा है तो कोई रीजनिंग में बहुत अच्छा है तो कोई हिंदी में बहुत अच्छा है। तो मान लीजिए एक जगह आपकी 14 है लेकिन दूसरी जगह आपके 38 है, तो 14 कम से कम चाहिए यहां पर आपको। और ध्यान रखिएगा अंकों के हिसाब से देखें तो 35, लेकिन जब फाइनल मेरिट बनेगी तो UPSI ने कहा है, भर्ती प्रोन्नति बोर्ड ने कहा है कि 200 अंक से कम पर हम मेरिट नहीं बनाएंगे। मतलब ज्यादा से ज्यादा जो आपके अंक होने चाहिए वो 200 होने चाहिए, है ना। 200 से कम अगर मान लीजिए आपके एक सौ बावन आए, नाइन वन नाइनटी टू आए, तो आप मेरिट में नहीं होंगे। उन्होंने कहा कि चाहे हमारी सीटें ही खाली हो जाएं, लेकिन हमारी योग्यता के हिसाब से अनिवार्य है कि कम से कम 200 अंक उसको अर्जित करने हैं। तो आप 200 अंक का मत सोचिए, पिछली वाली भर्ती कितने अंकों पर हुई है छोड़ दीजिए। अभी से आप ये कहिए कि हम 300 से 320 के बीच में रहेंगे, क्योंकि अभी शारीरिक दक्षता भी है, तो 300 से 320 अंक अर्जित करने हैं। यही टारगेट लेकर आप चलिए और यही टारगेट इंस्टीट्यूट लेकर चल रहा है। ध्यान दीजिएगा, 300 से 320 अंक का आप रखिए। क्या बताइए, कभी कोई परीक्षा दी तो 50% से ज्यादा तो आप वैसे ही प्राप्त करते हैं, तो इसका दबाव आपको नहीं लेना है। लेकिन 14 अंक मिनिमम है और 200 अंक मेरिट के लिए मिनिमम है। ये आपके दिमाग में अभी से उतर जाना चाहिए आपकी तैयारी के लिए। सबसे बड़ा प्रश्न है आयु गणना का। सर कितने लोग शामिल हो सकते हैं, आयु गणना क्या होगी? 1 जुलाई 2020, देखिए जब फॉर्म आएगा तो निश्चित रूप से इस वर्ष 1 जुलाई 2020 से गणना मांगी जाएगी। लेकिन आपके पास यह भी कहना है कि सर हम 2018 से इंतजार कर रहे हैं, तो हम 2019 में अगर ओवर एज हो गए हैं, अंडर एज हो गए हैं, तो हम कैसे करें? तो मैं आपको एक उदाहरण से इस चीज को समझाने की कोशिश करूंगा, आपकी बात बिल्कुल स्पष्ट हो जाएगी। सबसे पहले तो ध्यान रखिए कि देखिए यूपीपी का जब एक फॉर्म आया था तो यूपीपी की दो वैकेंसी आई थी, एक तो आई थी उनचास हजार पांच सौ अड़सठ और एक आई थी आपकी वैकेंसी उनचास हजार पांच सौ अड़सठ के साथ इकतालीस हजार पांच सौ बीस। इन दोनों ही वैकेंसीज को अगर हम लोग देखें तो इन दोनों ही वैकेंसीज में बच्चों ने केस किया था कि सर भर्ती समय से नहीं आई इसलिए हमें एज में छूट मिलनी चाहिए। तो ये भर्ती तो थी बेटा 2018-19 की, लेकिन कोर्ट ने उनकी बात मानी थी और उन्होंने कहा था कि जो भी ऐसे छात्र हैं आपने समय से भर्ती नहीं दी है तो 1 जुलाई 2017 को भी जो एलिजिबल थे उनकी एलिजिबिलिटी को भी माना जाए, और कोर्ट के कहने पर फिर कमीशन ने इसकी छूट दी थी। इस समय तो पेंडेमिक चल रहा है, इसलिए पूरी संभावना है 99.9% आप ये मान के चलिए कि कोर्ट, कोर्ट जाने की जरूरत नहीं होगी, कमीशन स्वयं ही आपको छूट देगा इस चीज के लिए कि ये भर्ती यहां पर आ रही है। तो अंडर एज का तो कोई दिक्कत नहीं, ओवर एज वाले ये समझ लें कि उनसे कहा जाएगा कि 1 जुलाई 2019 को भी जो लोग एलिजिबल थे वो इस भर्ती परीक्षा में शामिल हो जाएंगे जो 21 से 28 वर्ष की योग्यता को पूर्ण करते हैं। ध्यान दीजिएगा, तो यहां पे भी आपको परेशान होने की जरूरत नहीं। इस पेंडेमिक में सरकार निश्चित ये व्यवस्था करेगी क्योंकि दबाव भी ज्यादा है और भर्ती को भी पूरा करना है। तो सभी लोग अभी से तैयारी में जुट जाएं, बल्कि ये टेंशन आप छोड़ दीजिए कि आपको मौका मिलेगा कि नहीं मिलेगा।
फाइनल ईयर वालों को चांस मिलेगा कि नहीं मिलेगा? इससे पहले UPSI की भर्ती में कभी भी फाइनल ईयर वालों को चांस नहीं मिला है, अपीयरेंस को चांस नहीं मिला है। लेकिन इस बार आपकी फाइनल ईयर की परीक्षाएं होगी भी कि नहीं होंगी, या आपको प्रमोट कर दिया जाएगा, अभी तो यही निश्चित नहीं है। जैसे फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर वालों को प्रमोट किया जा रहा है, तो एक दिन भी खराब ना करते हुए आप अपनी तैयारी पर मतलब जुटे रहिए, और अगर ईश्वर ने चाहा, अच्छा समय हुआ तो फाइनल ईयर वाले भी इसको भरेंगे, प्रमोट होने के बाद भरेंगे। तो बिल्कुल इसमें भी परेशान होने की जरूरत नहीं है। तो जो लोग 2019 में ओवर एज हो रहे हैं, ध्यान दीजिएगा, 28 वर्ष। बाकी आप जानते हैं ओबीसी एससी एसटी के लिए ऑलरेडी 33 वर्ष है, तो यहां पे भी आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। क्लियर? पिछले बार का उदाहरण आपके सामने है। तो ये एक पूरी चर्चा है। अब मैं सेगमेंट वाइज भी इस पे एक वीडियो बना के चल रहा हूं। रैंकर्स बैच में ऑनलाइन प्रवेश मैंने आपसे कहा कि प्रारंभ है। ये रैंकर्स बैच का अपना Whatsapp नंबर है। इस Whatsapp नंबर पर अगले 4 दिन प्रवेश प्रक्रिया खुली हुई है, आप Whatsapp कर दीजिए और इस Whatsapp नंबर पर आप Whatsapp जब करेंगे ENTRY RSI लिखकर, तो हमारी टीम आपसे संपर्क करेगी। नीचे कुछ आपको नंबर भी दिए गए हैं, इन नंबर्स पर भी आप फोन करके अपने प्रवेश को सुनिश्चित करा सकते हैं। देखिए, मौके बार-बार नहीं मिलते, मैं पहले भी आपसे कह रहा हूं, और आपके सामने मौका आया है। आप संस्थान में प्रवेश लें ना लें, लेकिन आप अपनी पढ़ाई लिखाई को जबरदस्त तरीके से कर दें। हाँ, अगर आप अपनी जिम्मेदारी हमें सौंपते हैं तो इतना हमारा वादा रहा कि ये आपके जीवन परिवर्तित करने वाला निर्णय होगा। क्लियर? 7 अगस्त से कक्षाएं शुरू हो रही हैं, मैं पहले ही बता चुका हूं, है ना। तो आइए इस तैयारी को, इस प्रक्रिया को जल्दी से पूरा करिए। मैंने कहा आपके पास कीमती समय बचा है, इसलिए इस समय को जाया मत होने दीजिएगा, इस कीमती समय को जाया मत होने दीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। आगे जो भी जरूरत होगी तो फिर एक वीडियो के माध्यम से आपके समक्ष उपस्थित होऊंगा। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।